अच्छाई और बुराई मनुष्य के मस्तिष्क के विचार और उद्देश्य पर निर्भर करती है। हेलो गाइस, आत्मविकास पर दुनिया की सर्वाधिक बिकने वाली पुस्तक अवचेतन मन की शक्ति में कुछ लाभकारी बातें बताए गए हैं, जिसको सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। नफरत या द्वेष का विचार मानसिक जहर है। किसी दूसरे का बुरा न सोचे, क्योंकि ऐसा करना खुद का बुरा सोचना है। आप ही अपने ब्रह्मांड में इकलौते चिंतक हैं और आपके विचार रचनात्मक है। आपका अवचेतन मन एक रिकॉर्डिंग मशीन है, जिससे आपकी आदतन सोच उत्पन्न होती है। किसी दूसरे का भला सोचकर आप दरअसल खुद का भला सोच रहे हैं। आपका मस्तिष्क रचनात्मक माध्यम है, इसलिए आप दूसरे के बारे में जो सोचते और महसूस करते हैं उसे अपने खुद के अनुभव में ला रहे हैं। यही स्वर्णिम नियम का मनोवैज्ञानिक अर्थ है। जैसा आप चाहते हैं कि दूसरे आपके बारे में सोचें, उसी तरह से आप उनके बारे में सोचें। आप उस तरीके के लिए जिम्मेदार हैं जिससे आप दूसरे के बारे में सोचते हैं। याद रखें, दूसरा मनुष्य आपके सोचने के तरीके के लिए जिम्मेदार नहीं है। को धोखा देना या छल करना अपने लिए कमी, नुकसान और सीमा उत्पन्न करना है। आपका अवचेतन मन आपकी आंतरिक प्रेरणाओं, विचारों और भावनाओं का रिकॉर्ड रखता है। जब ये नकारात्मक होते हैं तो आपको असंख्य तरीकों से नुकसान, सीमा और कष्ट होते हैं। दूसरों के साथ आप जो करते हैं वही आप खुद के साथ कर रहे हैं। भावनात्मक रूप से परिपक्व बने और दूसरे मनुष्यों को मत भिन्नता रखने की अनुमति दे। उन्हें आपके साथ असहमत होने का पूरा अधिकार है और आपको भी उनके साथ असहमत होने की पूरी स्वतंत्रता है। आप बिना मतभेद के भी असहमत हो सकते हैं। आप जो भलाई करते हैं, दयालुता दिखाते हैं, प्रेम करते हैं, वह कई गुना होकर कई तरीकों से आपके पास लौटती है। जानवरों की तरह ही मनुष्य भी भय के कंपन भांप लेते हैं। आपके छिपे हुए विचार दरअसल आपकी आवाज़, चेहरे के भाव और देश भाषा द्वारा प्रकट होते हैं। यह सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह के विचारों के लिए सही है। दूसरों के लिए वही काम न करें जो आप खुद के लिए करते हैं। यह सद्भावनापूर्ण मानवीय संबंधों की कुंजी है। आपके मन, विचार और भावनाओं की आंतरिक भाषा दूसरों की प्रतिक्रियाओं में अनुभव की जाती है। दूसरा मनुष्य आपको तब तक चिढ़ा नहीं सकता जब तक कि आप उसे ऐसा करने की अनुमति न दें। आपका विचार रचनात्मक है। आप दूसरे मनुष्य को वरदान दे सकते हैं, लेकिन कोई आपको अपमानजनक नाम से बुलाता है तो आपको यह उत्तर देने की स्वतंत्रता है। ईश्वर की शांति आपकी आत्मा में भर जाए। अपने बॉस के प्रति अपनी अवधारणा और राय बदल दे। महसूस करें और जाने कि वह स्वर्णिम नियम और प्रेम के नियम का अभ्यास कर रहा है। वह उसी के अनुरूप प्रतिक्रिया करेगा। प्रेम दूसरों के साथ तालमेल बैठाने का उत्तर है। प्रेम समझ, सद्भावना और मनुष्य में निहित दैवी अंश के प्रति सम्मान है। दूसरों की सफलता, प्रमोशन और खुशकिस्मती पर खुश हो।
ऐसा करके आप अच्छी किस्मत को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। उन मनुष्यों के प्रति करुणा और समझ रखें जिनके नकारात्मक कंडीशनिंग ने उन्हें मुश्किल और अप्रिय बना दिया है। दैवी चिंगारी उनके अंदर भी है, क्योंकि यह सबके अंदर है। सबको समझना, सबको माफ करना है। आपको इस विश्व में प्रत्येक व्यक्ति को सिर्फ प्रेम देना है। प्रेम का मतलब प्रत्येक के लिए वही कामना करना है जो आप खुद के लिए करते हैं। सेहत, खुशी और जीवन की सारी नियमतें। कभी भी किसी के भावनात्मक चोचलों और नाटक के सामने न झुके। तुष्टिकरण कभी नहीं जीतता है। पैर पोछ न बने, सही बात पर अटल रहे, अपने आदर्श पर टिके रहे और यह न भूले कि जो मानसिक नजरिया आपको शांति, खुशी और सुख देता है वही शुभ, सही और सच है। जो आपको वरदान देता है वह सबको वरदान देता है। दूसरों की सफलता, प्रमोशन और खुशकिस्मती पर खुश हो। ऐसा करके आप अच्छी किस्मत को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। यही अवचेतन मन और मानवीय संबंध है।